हेलो दोस्तों, I hope you all are doing very well. अब तो आरआरबी का नोटिफिकेशन भी आ गया है, तो कमर कस लो और जम के पढ़ाई करो, ठीक है। तो जैसा आपको पता है कि कर ले फटाफट है और साढ़े बारह बजे अपलोड होता है। आज नोटिफिकेशन चक्कर में थोड़ा सा लेट हो जाएगा, बट कोशिश करूँगी साढ़े बारह तक कर दूँ, ठीक है। और जैसा आपको पता है ना कि हम ये करते हैं दो पार्ट में, एक बार करते हैं फटाफट और मतलब नॉर्मल speed में, बहुत तेज़ भी नहीं बहुत स्लो भी नहीं, ठीक है। और दूसरी हम करते हैं, अगर मुझे लगता है कि कोई क्वेश्चन है जिसे और समझाना चाहिए तो मैं उसको लास्ट में सारे क्वेश्चन इंग्लिश reasoning quant होने के बाद में वापस समझाता हूँ, ठीक है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है और रॉन्ग नंबर सीरीज है, ठीक है। अब देखो तो पहला क्वेश्चन है 132। देखो आपको दिख रहा है कि रॉन्ग नंबर सीरीज है, ठीक है, और जो नंबर्स हैं वो बहुत बड़े भी नहीं हुए। तो करते हैं इसको, ये आ जाएगा 60, ठीक है, 60। ये कितना आ जाएगा आपका, ये आठ कम है, थर्टी एट ज़्यादा है, तो आठ आठ कितना होता है सोलह, ठीक है, कितना आ जाएगा सोलह, तो आ जाएगा फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब ये देखो ये सोलह में से आठ गया आठ, पाँच में से तीन गया दो, ठीक है। अब ये देखो चौदह में से छः गया आठ, सात में से छः गया एक, ये कितना आएगा बारह में से चार गया आपका गया आठ, आठ में से आठ गया ज़ीरो, तो मतलब आठ ही है। तो कुछ दिख रहा है क्या मेरे को? आठ दिख रहा है और साठ दिख रहा है, छियालीस दिख रहा है, अठारह दिख रहा है। अगर मैं इसका फर्दर डिवीजन करता हूँ ये कितना आ जाएगा दस डिफरेंस, इसका डिफरेंस दस आ जाएगा, इसका कितना आ जाएगा सोलह में से आठ गया आठ, तीन में से दो गया एक, अट्ठारह, इसका चौदह, ठीक है। देखो इससे तो कुछ बैठ नहीं रहा, ठीक है। तो एक दूसरा कॉम्बिनेशन ट्राई करते हैं। देखो ये कितना आठ है, तो इसको लिख सकते हैं एट इंटू वन, ये कितना है नाइन टू ज़ा एट्टीन, ठीक है। अब ये आता तो आठ नौ दस इंटू तीन आना चाहिए था तीस, ठीक है। और ये कितना आना चाहिए था ग्यारह इंटू चार, और ये बारह इंटू पाँच। अब देखो बारह पंजे साठ ही होता है। अब मतलब क्या है कि ये दो नहीं बैठ रहे, तो मतलब ये दो नहीं बैठ रहे, तो मतलब इनके पीछे क्या है टू थर्टी एट। इसका आंसर कितना हो गया, आंसर है इसका टू थर्टी एट, ठीक। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेवेंटी टू से थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी से देखो नंबर बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है। अब कोई नंबर है जिससे कि सेवेंटी टू से ये जाता हो, फाइव से आता है, फाइव टू से टेन, फाइव से थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, ये क्या हो गया इंटू फाइव। अब ये ये तो वन टाइम भी नहीं जा रहा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसमें कितना डिफरेंस है, इसमें है दस का डिफरेंस। अब इसमें कितना है आपको हो गए five zero zero, five seven thirty five, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, मतलब ये भी पाँच आ गया। अब इसमें कितना डिफरेंस आ गया अस्सी और पचास में आपका हो गया तीस का।
अब देखो ये तो पाँच ही आ रहा है ना, तो मतलब यहाँ भी फाइव आना चाहिए था। तो जीरो फाइव एट जो फोर्टी, फोर कैरी, फाइव एट जो फोर्टी, फोर्टी फोर्टी फोर, यहाँ आना चाहिए था फोर्टी फोर, बट ये नहीं है। तो मतलब क्या है कि ये वाला ही नंबर जहाँ तक है गलत है, ठीक है। अगर ये दस का डिफरेंस है तो ये पाँच दस, ये पाँच, अगर मैं इसको दस बना दूँ एट्टीन नाइन्टी आठ, क्योंकि ये पचास है ना, देखो सिक्सटी इंटू फिफ्टी कितना होता है थर्टी, जीरो तीन कैरी, अठारह पंजे नब्बे, नब्बे तीन तिरानवे, आगे नाइन्टी थ्री, मतलब ये गलत है, इसमें एट्टीन एट्टी जो है इसका आंसर है, और होना क्या चाहिए था एट्टीन सिक्सटी, ठीक है। ये डबल सीरीज थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्टी टू से चार सौ पंद्रह, कोई इतना बड़ा डिफरेंस तो दिख नहीं रहा मेरे को। चलो ये दुगने के आसपास आ गया, छत्तीस का बहत्तर होता है, दो दो चार होता है, ठीक है। तो एक काम करते हैं डिफरेंस ही लेते हैं इनका भी, ठीक है। कितना आएगा आपके हो गए पंद्रह में छः गया नौ, दस में से तीन गया सात, ठीक है, दो में तीन में से दो गया एक, तो इसका डिफरेंस आपका हो गया छः में से पाँच गया एक, तीन में से एक गया दो, दो में से एक गया एक, ये ग्यारह का स्क्वायर दिख रहा है मेरे को। अब ये देखो ये वन सिक्सटी नाइन तो नहीं है, पंद्रह में से छः गया नौ, दस में से तीन गया, दस में से तीन जाता है तो कितना बचता है, सात तो बचता है, ठीक है, क्या था यही गलत हो। अब देखो पंद्रह पंद्रह से छः गया नौ, दस में से छः गया चार, ग्यारह सात, तो हिसाब से तो ये आना चाहिए था पाँच, तो छः में से एक गया पाँच, चार में दो गया दो, ठीक है। अब ये कितना आना चाहिए था तीन, ग्यारह में से दो गया नौ, तो मतलब क्या है यही गलत है, चार सौ पंद्रह, ठीक है। इसकी जगह आना चाहिए था वन सिक्सटी नाइन यहाँ आता था, तो एक चार सौ पाँच आना था, बट चार सौ पंद्रह आया। आंसर कितना है चार सौ, four hundred and fifteen. Next question, एक सौ उन्नीस, दो सौ, वन थर्टी सेवन और ये नंबर है, तो कोई बहुत बड़ा तो हो नहीं रहा है। अब देखो ये छोटा है, ये बड़ा है, छोटा है, ये बड़ा है, तो एक काम करो पहले ऑल्टरनेट चीज़ देख लो, फिर वैसे कर लेना चाहो तो। देखो ये कितना आ जाएगा, ये उन्नीस ही तो कम है, तो मतलब क्या आ जाएगा, ये एट्टी वन आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखो ये माइनस का है, तो अभी कितना आ जाएगा सेवेंटी थ्री या सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री आ जाएगा। अब माइनस का ले लो, ये कितना आ जाएगा आपके हो गए बारह में से सात गया पाँच, सात में से तीन गया चार, ठीक है। अब प्लस में कितना है, बारह में छः गया छः, सात में से पाँच गया दो। अब माइनस का चौदह में से छः गया आठ, पाँच में से पाँच गया जीरो, तो ये गया आठ। तो ये तो चलो मेरे को फिर भी दिख रहा था नाइन नाइन से एट्टी वन, बट इसके अलावा ये मेरे को नाइन नाइन से एट्टी वन दिख रहा है, ये नाइन इंटू सेवन दिख रहा है, ये नाइन इंटू फाइव दिख रहा है, तो सा, नौ सात पाँच, तो मतलब नाइन इंटू थ्री और नाइन इंटू वन आना चाहिए था, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है वन फिफ्टी सिक्स ही गलत है, तो इसका आंसर है वन फिफ्टी सिक्स।
ठीक, चलो अगला क्वेश्चन 116, अब देखो ये मिसिंग है, रॉन्ग नंबर नहीं है, मिसिंग सीरीज है। 116 से 131, फिर 146, ये देखो छोटा दिख रहा है, मतलब इसमें भी ऑल्टरनेट सीरीज हो सकती है। अब ये कितना आएगा, 15, ये हमको नहीं पता, ये हमको नहीं पता, ये बट हमको पता लग सकता है। कैसे, छः में से छः गया जीरो, चौदह में से आठ गया छः, अब ये कितना आ जाएगा प्लस ग्यारह में से छः गया पाँच, पाँच में से आठ गया सात, तो ये मेरे को कुछ दिख रहा है पंद्रह इंटू वन, पंद्रह इंटू पंद्रह चौका साठ, पंद्रह पंजे पचहत्तर, तो तीन और दो ही तो बचा, यहाँ पे आना चाहिए था तीस, यहाँ चाहिए था पैंतालीस, तो एक सौ इकतीस प्लस तीस कितना होगा, एक सौ इकसठ। ठीक है, तब जब ये ऐड हो रहा होता, बट ये ऑल्टरनेट सीरीज है ना, तो इसके बाद ये ये आएगा ना, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए था बताओ, एक सौ सोलह कम होता जा रहा है ना, एक सौ सोलह से ये फिर एक इक्यासी, मतलब एक सौ इकतीस में से तीस घटा दो तो आएगा एक सौ एक। ठीक है, आंसर। चलो अगला क्वेश्चन। अब अपने स्टार्ट हो गए क्या, सिंप्लीफिकेशन या अप्रॉक्सीमेशन, जो इनको आप नाम देना चाहो। ठीक है, चलो करते हैं। पहला क्या है, एक्स स्क्वायर 12.59 को 12.6 लिख लें। ठीक है, देखो अप्रॉक्सीमेट क्वेश्चन हैं ये। अब इसमें ना कुछ लोगों को कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन हो सकती है, इसको 12.6 लिखें कि 12.5 लिखें, तो उसको देखो 12.5 कितना होता है, वन बाई एट। ठीक है, अब ये जो नंबर है ये एट से डिवाइड हो रहा है कि आपके ऊपर सिक्स फोर्टी एट है, अगर हो रहा है तो इसको वन बाई एट लिख लो। ठीक है, इक्वल्स टू ये है twenty five percent, twenty five percent of three sixty four मतलब वन बाई फोर कितना हो गया, four nine thirty six, four one जा फोर, ये कितना है फाइव परसेंट ऑफ पंद्रह दस साठ। ठीक है, यही है ना, तो परसेंट से जाएगा तो हाँ, तो नीचे दो जीरो आएंगे, एक जीरो से एक जीरो खत्म, फाइव बन जा फाइव टू जा टू फिफ्टी थ्री, ये कितना आ गया प्लस फिफ्टी थ्री। आपको लग रहा होगा तेज कर रहा है। ठीक है, अब देखो इनका सम कितना आ जाएगा, ये इधर जाएगा, ये माइनस में है ना, तो ये आ जाएगा प्लस में, तो एक एक दो आठ नौ सत्रह प्लस फिफ्टी थ्री, तीन दो पाँच सात पाँच बारह एक एक दो। अब देखो इस कर ले फटाफट, नाम इसका के एफ एफ है तो इसलिए थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ, और इसमें कुछ ऐसा नहीं जो समझाना पड़े, आप खुद भी कर लोगे आराम से ठहर के करोगे तो। ठीक है, अब स्क्वायर रूट लेना है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा पंद्रह। ठीक है, चलो अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और अगर आपको कुछ समझ में ना आया ना तो कमेंट कर देना, Telegram बता देना, मैं वापस बता दूंगा। चार सौ परसेंट है, परसेंटेज से डबल जे हट जाएंगे। अब ये वन फिफ्टी है, वन फिफ्टी इंटू फोर कितना होता है छः सौ डिवाइडेड बाई फिफ्टी है, तो ये तो सबको पता है बारह आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, equals to x square divide by ये कितना है ninety six upon thirty two, ninety six upon thirty two है ना, ठीक है। अगर थ्री से करोगे तो थ्री थ्री नाइन, थ्री थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये कितना आ रहा है थ्री से। अब देखो ये डिवाइड में तो इधर होगा multiply, thirty six equals to x square, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, ऑप्शन में एक प्लस सिक्स होगा एक माइनस सिक्स होगा, ठीक है। जो भी दे रखा होगा वो आंसर है इसका, ठीक है। चलो अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर आइदर दे रखा होगा, वैसे मुश्किल है तो आइदर दोनों, ठीक है। अभी क्वेश्चन है thirty nine point nine nine percent, इसको लिख सकते हैं फोर्टी परसेंट, किसका, वन सिक्सटी का। देखो forty into one sixty, percentage से ये भी उड़ेगा ये भी उड़ेगा, आ जाएगा सिक्सटी फोर इक्वल्स टू यह है एक्स स्क्वायर है, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन सौ उन्नीस पॉइंट नाइन नाइन परसेंट, मतलब ये तो तीन सौ बीस हो जाएगा, परसेंटेज है तो डबल जीरो नीचे उतर जाएगा, ऑफ ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। अब ट्वेल्व पॉइंट फाइव ये इसकी वैल्यू सबको पता है एट होती है, अब एट फोर का कितना होता है फोर्टी होता है, minus forty nine point nine eight है तो आ जाएगा one by two, fifty percent ही होता है ना, और ये हो जाएगा वन थर्टी, ठीक है। तो कितना आ जाएगा पैंसठ, ठीक। अब देखो sixty four equals to x square minus, ये मैं दोबारा लिख रहा हूँ कि साफ साफ करने के लिए, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है अपने एग्जाम में, ठीक है। अब देखो ये कितना आ जाएगा, आप कहोगे ये माइनस सिक्सटी फाइव उधर जाएगा तो प्लस सिक्सटी फाइव हो जाएगा और प्लस फोर्टी हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर कितना आएगा, आप कहोगे कि एक सौ पाँच ये हो गया, एक सौ पाँच ये और एक सौ चौंसठ ये, तो वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टीन आ जाएगी। प्लस माइनस दोनों होगा बट इसमें प्लस ही होगा ऑप्शन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन thirty three point three three percent और ये रूट है, ठीक है, क्वेश्चन पूरा सही है। ये होता है वन बाई थ्री और ये है कितना वन वन वन, ठीक है। तो डिवाइड कर लो, थ्री थ्री से नाइन, थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, ठीक है, इक्वल्स टू ट्वेंटी परसेंट है ना, तो आ जाएगा one by five, one by five into two forty five minus under root x. देखो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। अब ये फोर्टी नाइन है, ये थर्टी सेवन है, तो ये कितना आ जाएगा ग्यारह आ जाएगा, equals to x under root में। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ग्यारह नहीं बारह आएगा, नौ में से दो गया तो सात, वन फोर्टी फोर, ठीक है, आंसर में आ गया वन फोर्टी फोर। चलो अगला question, forty nine point nine nine percent, इसको हम कर सकते हैं फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट है मतलब वन बाई टू, और ये कितना है तीन, पाँच सौ चालीस, पाँच सौ चालीस, तो सबको पता है पाँच, ये कितना हो गया ट्वेंटी सेवन हो गया, ट्वेंटी सेवन इंटू कितना होता है फिफ्टी सेवन और zero plus two sixty four into fifty percent है ना, तो वन बाई टू, इसका आधा कर दो तो कितना आ जाएगा तेरह दो, ठीक है, equals to x percent of one six zero eight. अब इसको सोलह सौ मत कर देना, ठीक है।
और ध्यान रखो ये 270 भी है, 270, तो इनको ऐड कर लो, कितना आ जाएगा आप कहोगे 70 और तीस सौ और दो एक सौ दो, ठीक है, दो एक तीन और एक चार, ठीक है। अब देखो फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर टू से एट, जीरो फोर फोर से सिक्सटीन, इसलिए मैंने कहा था कि इसको वो मत कर देना। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप कहोगे पच्चीस, फोर से ये कटेगा ना और पच्चीस इधर चला जाएगा, ठीक है। अब मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन जो है मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद मैं कोई भी क्वेश्चन एक्सप्लेन नहीं करूंगा, सीधे करता चला जाऊंगा, ठीक है। अब देखो ये ए है, ये ए है, ये सी है और ये ट्वेंटी सेवन बी है, ठीक है। अब हमें ए और सी की हेल्प से ऐसा पेयर बनाना है जिससे हमारा बी आ जाए। तो अट्ठारह है और एक है पाँच, ठीक है। अब अट्ठारह को हम लिख सकते हैं नाइन इंटू टू और आगे पाँच, सिक्स इंटू थ्री भी लिख सकते हैं, पाँच भी आ सकता है, ठीक है। कई सारे पेयर आपकी मर्जी कैसे भी लिख लो, ये बिल्कुल ब्रेक कर लो, थ्री टू तीन पाँच, फिर बैठ के ये नंबर बनाओ। तो आपके ऊपर है कि आप कैसे लिखो, बस आपको ट्वेंटी सेवन बनाना है। तो मेरे को यहाँ दिख रहा है ट्वेंटी सेवन, आपको कैसे six five thirty, thirty minus three twenty seven, ठीक है। अब देखो एक तीस है और एक तीन है, तो बड़ा वाला पहले लिखो तीस, बाद में लिखो छोटा वाला तीन, ठीक है। अब देखो ये जो ये वाला जो साइन है ना यहाँ पे, इसको भेजो राइट हैंड साइड पे। अब ये माइनस है तो उधर जाएगा तो बन जाएगा प्लस। अब इस वाले साइन की मल्टीप्लाई करवाओ इस वाले साइन के साथ में, अब ये प्लस है ये माइनस है, कितना हो जाएगा माइनस अपॉन फाइव, क्योंकि ए की वैल्यू पाँच है। अब इसके रूट देख लो, एक सौ आठ है ना, तो बारह सबको पता है, और बारह इंटू नाइन एक सौ आठ ही होता है। देखो पहले बड़ा वाला लिखा है ना, फिर छोटा वाला लिखा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तीन से चार वीडियो में बहुत डिटेल में और डेप्थ में समझाइए चीज़ें, ठीक है, जाकर देख लेना अगर मन हो तो। अब ये माइनस साइन है उधर भेजो, ये आ जाएगा प्लस, प्लस प्लस प्लस, ठीक। अब देखो सारे रूट्स कंपेयर नहीं करने होते, थोड़ी सी बुद्धि लगानी होती है क्या। अब इसमें आपको माइनस दिख रहा है तो मतलब ये तो छोटा हो गई, तो इसका बड़ा रूट कितना है तीस है, ठीक है, और इसका छोटा रूट कितना है आपका नौ है, बट ये नीचे पाँच भी तो है ना, इसका छो-, इसका बड़ा रूट जो है तीस बाई पाँच है, मतलब छः है बड़ा रूट, इसका छोटा रूट ही नौ है। अब छोटा रूट इससे बड़ा है तो बड़ा तो बड़ा हो गई, इसका मतलब क्या है y is greater than x, ठीक है। हल्की सी बुद्धि लगानी होती है, ठीक, हर समय रटत विद्या नहीं करनी होती, ठीक है। इससे भी आपके दो दो तीन तीन सेकंड बचेंगे और आप जल्दी करोगे, ठीक है। अब मैंने आपको ये चीज़ समझा दी, अब हम करेंगे सीधे। इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है एक्स इक्वल्स टू वाई और नो रिलेशन। पूछोगे क्यों, क्योंकि जब भी ये दोनों साइन निगेटिव होंगे ना सी वाले साथ, तो हमेशा यही आएगा आंसर। पूछो क्यों, क्योंकि इसका एक रूट पॉजिटिव होगा एक निगेटिव होगा। अब देखो ये प्लस है, उधर भेजोगे तो आ जाएगा माइनस, ठीक है। अब माइनस की माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा प्लस। अब इसको देखो ये प्लस है, उधर भेजोगे माइनस, माइनस माइनस प्लस, तो हमेशा ऐसा ही होगा कि एक रूट पॉजिटिव आएगा एक रूट निगेटिव, तो हमेशा x equals to y no relation. अब देखो ये लीनियर इक्वेशन है, करेंगे हम वैसे ही जैसे हम बच्चों की तरह करते हैं, बट हम कुछ स्टेप्स मन में एलिमिनेट कर देंगे। जैसे तीन बाई है, ये छः बाई है, तो इसको दुगना कर दो, ठीक है। अब आ जाएगा चार और दस आपका हो गया चौदह एक्स इक्वल्स टू, अभी सत्तर और सत्तर में से चौदह जाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका होगा फिफ्टी सिक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चार, ठीक है। अब इसमें किसी भी क्वेश्चन में रख दो, आपको ये बीस हो जाएगा, इधर जाएगा तो आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। अब y की वैल्यू हो जाएगी पाँच। अब बताओ y is greater than x, देखो करा तो हमने वही है बट हमने मन में करा है, ठीक है। चलो अब देखते हैं। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखना इसमें, ब्लेंडर कर देता अभी मैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी उधर ले आऊँगा तो प्लस थर्टी फिफ्टीन बनेगा और माइनस है तो आ जाएगा माइनस फाइव, तो x equals greater than y आएगा, ठीक है। हल्की सी आ, जल्दी के साथ में गलतियाँ भी नहीं करनी, ठीक है। तो चलो अगला क्वेश्चन क्या है, नाइन्टी एट है, ये टू फिफ्टी टू है। अब नाइन्टी एट कैसे लिख सकते हो, आपका होगा सेवन वन जा सेवन टू जा, हाँ ट्वेंटी टू नहीं फोर, फोर्टीन इंटू सेवन कितना होता है, नाइन्टी एट ही होता है ना, आपका बिल्कुल सही, और चौदह सात भी इक्कीस ही होता है, ठीक है। तो एक काम करो, आपकी सिंप्लिसिटी के लिए मैं यहाँ लिख देता हूँ सात, ठीक है, इस साइड माइनस है उधर जाएगा प्लस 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 प्लस, ठीक है। मतलब आप कैसे भी लिख लो बट आपको जो पहला रूट है ना वो बड़े वाले पे अप्लाई करना है। अब टू फिफ्टी टू है और बत्तीस है, तो टू फिफ्टी टू, अब देखो टू फिफ्टी टू है ना, ये डिवाइड होता है बारह से, बारह दूनी चौबीस, बारह कम बारह, अब हमको चाहिए बत्तीस और ये आ रहा है तैंतीस, ठीक है। तो कुछ और कर लो, इसको कर लो बारह इंटू सात इंटू तीन, ठीक है। छत्तीस में से सात गया, आपका हो गया, देखो ये माइनस है उधर जाएगा प्लस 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 प्लस, मतलब दो नंबरों का हमें एडिशन चाहिए, ठीक है। अगर मैं चार तीन और इसको कर दूँ सात और तीन, ठीक है, और इसको अगर टू इंटू टू कर दूँ तो सात दूनी चौदह, और ये कितना आ जाएगा थ्री थ्री नाइन, नाइन टू से एटीन, अट्ठारह चौदह कितना होता है बत्तीस, तो यहाँ जाएगा अट्ठारह, यहाँ होता है चौदह बत्तीस, ठीक है। अब देखो चौदह इसके बराबर है और अट्ठारह दोनों से बड़ा है, तो y is greater than equals to x. चलो अगला क्वेश्चन, कभी कभी बहुत फैक्टर करने पड़ जाते हैं, ठीक है। अब ये क्या है वन ट्वेंटी और ये कितना है सेवेंटी एट, वन ट्वेंटी को हम क्या लिख सकते हैं सिक्सटी इंटू ट्वेंटी लिख सकते हैं, ठीक है, या इसको हम फोर्टी इंटू थ्री लिख सकते हैं, मतलब बहुत चीज़ें लिख सकते हैं, बट हमको ये चाहिए ट्वेंटी थ्री चाहिए। तो एक काम करो, इसको लिखो two into twenty into three, तो ट्वेंटी थ्री तो इससे भी नहीं आ रहा, two into five into four into three, ठीक है। ये कितना गया पंद्रह और ये कितना गया आठ, पंद्रह आठ कितना होता है तेईस होता है, तो यहाँ लिखो पंद्रह, यहाँ लिखो आठ, प्लस उधर भेजो माइनस, माइनस प्लस माइनस, ठीक है। अब ये सेवेंटी एट, देखो मैं चाहूँ तो सीधे नंबर लिख सकता हूँ ये, बट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे कर सकते हैं चीज़ें, सिखा रहा हूँ इस समय, ठीक है। अब देखो ये है सेवेंटी एट, सेवेंटी एट को कह सकते हैं टू इंटू थर्टी नाइन, अभी है थर्टीन इंटू थ्री और ये है टू, सात लाना है, तेरह माइनस छः कितना होता है सात ही तो होता है, तेरह छः, अभी माइनस उस साइड बन जाएगा प्लस, प्लस माइनस माइनस, ठीक है। अब देखो उसके दोनों रूट निगेटिव में, इसके दोनों रूट एक निगेटिव पॉजिटिव, माइनस छः इन दोनों से बड़ा है, तो मतलब क्या है y is greater than x, ठीक है। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब अब अपना reasoning स्टार्ट हो गया, quant खत्म हो गया, ठीक है। पहला क्वेश्चन किसका है? स्लॉक्स का है। और क्या कहता है question? Some states are country, कुछ स्टेट हैं जो क्या है, कंट्री हैं, ठीक है। फिर ओनली मेल्स आर फीमेल, सिर्फ मेल से फीमेल है, and mostly males are state, mostly males are state and only males are female, ठीक है। अब जिसको, जिसने मेरे स्लॉट्स के वीडियो देखे होंगे, मैंने इसको हमेशा कहता हूँ कि बिना किसी रूल के आप सारे स्लॉट्स के क्वेश्चन सही करोगे, उसका साक्षात परिणाम अभी देख लोगे आप। क्या बोलता है? Some females can be countries, female तो कुछ और हो नहीं सकती मेल के अलावा, तो पहला तो गलती है। दूसरा, some states can be female, अब फिर से फीमेल किस कुछ और नहीं हो सकती, तो ये भी गलत है, ठीक है। नाइदर कंक्लूजन वन और नॉट टू इज़ ट्रू। अगला क्वेश्चन है, only a few rags are rags, केवल फ्यू ड्रैक्स ही हैं जो क्या है, रैक्स हैं, ये फ्यू का साइन है, ओनली फ्यू का। नो रैग इज बैग, कोई भी रैग बैग नहीं है। And some bags are tags, ठीक है। कंक्लूजन है some tags are not rags, कुछ टैग ड्रैग नहीं है। अब देखो टैग और ड्रैग इन दोनों में ऐसा है कि कुछ निगेटिव कर रहा हो या लिमिट कर रहा हो, आप कहोगे कि नहीं ऐसा तो नहीं है, तो इसका मतलब कि ये गलत है, ठीक है। दूसरा क्या है, all rags being rag is a possibility. देखो ऑल रैक्स, ये सारे सारे रैक्स ड्रैग रैग में सकते हैं, आप कहोगे नहीं, उसने पहले बोल दिया कि केवल कुछ ही हैं, तो कुछ हैं तो बाकी तो होंगे नहीं, ठीक है। चलो, और ये वाला जो क्वेश्चन है ना, इसमें कुछ लोग कहते हैं कि पहले को ऑल का दूसरा बना दो कि all tags are drag is a possibility, और अगर वो गलत हो गया तो सही है, और सही हो गया तो गलत। तो इतना क्यों याद रखना, आप ये देख लो कि इस टैग में ये जो टैग है पूरा का पूरा, क्या इसके अंदर उठ के जा सकता है और कोई लिमिट वो भी ना हो। अगर आप कहोगे हाँ जा सकता है तो ये गलत हो गया, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, बात वही है बट ये क्या है, ये लॉजिकल है, समझने में और याद रखने में आसान है, वो क्या है उसमें रट्टा करना पड़ता है। क्या है अगला question, at least some bottles are water, कि हमेशा कुछ ना कुछ बोटल्स तो वाटर रहेंगी ही, ठीक है। नो वाटर इज़ ब्लू, कोई भी वाटर ब्लू नहीं है, मैं हमेशा ब्लू को बी एल से रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। Only a few blues are red, केवल कुछ ही ब्लू हैं जो रेड है। क्या बोलता है, some red being bottle is a possibility, कुछ रेड बोतल हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं, ठीक है। दूसरा, some blues are not red, कुछ ब्लू रेड नहीं है, तो ये भी सही है। उसने कहा ओनली फ्यू, केवल कुछ ही हैं जो ब्लू हैं, बाकी नहीं है, ठीक है। चलो अगला question, some data are inputs, कुछ डेटा क्या है वो है input, mostly inputs are output, ठीक। ऑल आउटपुट्स आर मॉनिटर, सारे के सारे आउटपुट क्या है मॉनिटर है। अब इनपुट और आउटपुट को इसके इस तरीके से रिप्रेजेंट करने मत लग जाना, ठीक है, हमको तो टाइम बचाना है।
क्वेश्चन क्या है, all outputs can be input, सारे के सारे आउटपुट इनपुट हो सकते हैं, आप कहोगे बिल्कुल हो सकते हैं, ना लिमिट कराए और ना आ, वो कराए, निगेटिव दिया है, ठीक है। दूसरा है सम मॉनिटर्स आर इनपुट, कुछ मॉनिटर इनपुट हैं, आप कहोगे बिल्कुल इतने सारे मॉनिटर्स हैं जो इनपुट हैं, तो ये भी सही है। अगला question, some ants are games, and games, some ants are games, ये practise mock वाले उसके वो हो रहे हैं। अच्छा मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन सारे practise mock के हैं, ठीक है। Some ants are game and game Avengers वही बना दिएगा उन्होंने। ऑल गेम्स आर लूडो, सारे के सारे लूडो क्या है, सारे सारे गेम लूडो हैं। And mostly ludo are chess, ठीक। कंक्लूजन है some chess are not ants, कुछ निगेटिव दिया नहीं, तो क्या है ये गलत है, ठीक है। चलो अगला question, all ants being chess is a possibility, सारे के सारे एंट चेस हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, तो इसका मतलब क्या है, only conclusion one is true. अब देखो ये दूसरा टाइप स्टार्ट हो गया, न्यूमेरिक वाले क्वेश्चन है। इफ इन अ नंबर, ये नंबर है, all the digits are arrange in ascending order from left to right, then how many digits are there which remain in the same place after rearranging, ठीक है। अब देखो ये जो वाला क्वेश्चन जो है ये तो थोड़ा आसान टाइप है क्योंकि इसमें रिपीट नहीं हुए डिजिट, बट रिपीट होंगे फिर आप ढूंढते थोड़ा ना फिर होगे, तो इसके लिए क्या है पहले इसको अरेंज कर लो। और अरेंज करने का भी एक स्मार्ट तरीका है, केवल सात ही रिपीट हुआ है ना इसमें, और कुछ तो रिपीट नहीं हुआ। याद नंबर क्या है, सात सौ इकतीस छियालीस सत्ताईस, पूरा नंबर याद रखो सात सौ इकतीस, ठीक है। कैसे लिख रहा हूँ ये ध्यान रखना, ठीक है। Forty six twenty seven, forty six twenty seven, जो जिस ऑर्डर में आया वो मैंने वैसे लिख दिया, ठीक है। और अभी से याद करने की कोशिश करो बड़े बड़े नंबर्स को, शॉर्ट टर्म मेमोरी में ही याद रखने हैं, बड़ी टर्म में नहीं, ठीक है। करोगे तो हो जाएगा। फिर उसने बोला कि ऐसे कौन से नंबर जो अपनी ही सेम पोजीशन पे है, तो क्या है सात तीन एक चार छः दो नहीं है सात है, तो कितने नंबर है आपको, तीन नंबर है, थ्री, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख, समझ में आ रहा है ना कि कैसा करा मैंने। देखो अल्फा न्यूमेरिक के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए, ये भी वैसे न्यूमेरिकल सीक्वेंस है। If the last digit from left of every number is omitted and remaining two digits are written in ascending order, then which of the following is the lowest number thus formed. अब देखो नंबर क्या होते हैं, तीन होते, तीन में बना रखे हैं ना ए बी सी। अब उसने बोला ये क्वेश्चन करने से पहले एक बात सुनो मेरी, ये जो नंबर है जो बड़ा छोटा डिसाइड करेगा वो इस ऑर्डर में होता है। ए, ए सबसे पहले ए डिसाइड करेगा, फिर बी, फिर सी, ठीक है। सी का तो इसमें कोई रोल ही नहीं होगा क्योंकि दो डिजिट है, होगा मेरे भाई सोचो four thirty one four thirty three, क्या डिसाइड करा छोटा कौन है, सी, ठीक है। अब देखो उसने कहा सी को तो ओमिट कर दो, ठीक है। अब उसने कहा फिर अब इनको क्या कर दो, आ, Are omitted and ascending order में इसको लिख दो। तो इन दोनों से जो छोटा नंबर होगा वो बताएगा कि कौन सा नंबर छोटा है या बड़ा है ए और बी में से। तो हमको बताना है कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है, ठीक है। अब इन दोनों में से ए और बी में से सबसे छोटा नंबर ढूंढ लो पहले किसमें। आपको ये आठ छः है, ये सात छः है, ये नौ पाँच है, ये चार आठ है, ये नौ नौ है, तो ये तो बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है। अभी इसमें चार है ना, अब इसमें देखो चार है किसी में नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा फोर एट्टी नाइन, ठीक है। तो फोर एट्टी नाइन, देखो मैंने आपको ये सारी कहानी बताई तो इसलिए समय लगा, वरना मैं सीधे फोर एट्टी नाइन मार्क करता क्वेश्चन पढ़ते ही, ठीक है। If all the numbers are arrange in ascending order within the number then which of the following represents the third lowest number third form. अगर आपको ये सारी कहानी अच्छी समझनी है ना कि आप ये वाले क्वेश्चन एकदम दस बारह सेकंड में कर दो क्वेश्चन पढ़ते ही, तो मैंने वीडियोस बना रखे हैं ऑलरेडी, जाकर देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर आंसर करते हैं। If all the digits are arranged in ascending order within the number then which of the following represents the third lowest number thus formed. देखो सारे को क्या करना है, पहले असेंडिंग में रीअरेंज करना है, फिर उसका थर्ड लोएस्ट बताना है, ठीक है। अब देखो इसमें वन दिख रहा है, इसमें वन नहीं है, इसमें वन दिख रहा है, टू भी नहीं है, इस वन क्या क्या आता है टू और थ्री। देखो टू और थ्री है किसी में नहीं है, तो फोर आ गया ना, तो ये आ गया फोर, तो सबसे छोटा, उसके बाद ये आ गया। अब चार के बाद पाँच आना चाहिए, छः आना चाहिए, पाँच इसमें है, तो सबसे छोटा कौन सा बनेगा, ये बनेगा एट सिक्सटी फाइव, ठीक है, फाइव, ठीक है। चलो अगला question, if third digit of every number is decreased by one, देखो थर्ड डिजिट को डिक्रीज किया वन से, and then the difference between the highest and the lowest number is obtained, then which are the following number we get. मतलब देखो इसके ऑप्शंस लिख देता हूँ क्योंकि ऑप्शन वाला क्वेश्चन है। क्या है, पाँच सौ दस, बी है फोर फिफ्टी थ्री। मैं ऑप्शंस इसलिए लिखता क्योंकि फिर कॉन्फिडेंस नहीं आता ना, अगर ऑप्शन देखोगे तो ही कॉन्फिडेंस आएगा, तो फिर कैसे काम चलेगा। मतलब ये वैसे मत समझना कि मैं आपको डीमोटिवेट कर रहा हूँ, मतलब मेरा मानना है कि कॉन्फिडेंस बिना ऑप्शंस के भी आना चाहिए, ठीक है। अब बोल रहा है कि if the third digit of every fourth every number is decreased by one and then the difference between the highest and lowest number is obtained, then which of the following number we get. इनमें से कौन सा नंबर हमें मिलेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ लेना ध्यान से, इसमें लोएस्ट नंबर बोला है, ठीक है। सारे नंबर का लास्ट का डिजिट हमने उड़ा दिया है, फिर उसके बाद हमको पूछा है कि कौन सा नंबर मिलेगा हाईएस्ट और लोएस्ट में से, ठीक है। अब हाईएस्ट नंबर तो यही हो गया, कौन सा, नाइन नाइन ट्रिपल नाइन, ठीक है। अब लोएस्ट नंबर कौन सा है, आप कहोगे कि लोएस्ट नंबर ये है, ठीक है। तो अब इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, आप कहोगे नौ में से नौ हो गया जीरो, आप कहोगे डिवाइड माइनस क्यों नहीं कर रहा, मैं अभी बताता हूँ क्यों नहीं कर रहा। नौ में से नौ हो गया जीरो, नौ में से आठ गया एक, नौ में से चार गया पाँच, ठीक है। अब दोनों को मैं अगर एक से माइनस भी कर दूंगा तो फ़र्क क्या पड़ेगा, कुछ फ़र्क पड़ेगा? कोई नहीं। तो इसका आंसर कितना है, पाँच सौ दस। अब कुछ लोगों को समझ में नहीं आएगी फ़र्क वाली बात क्या कह दी मैंने। अब ये देखो फोर एट्टी नाइन था और ये कितना था, ट्रिपल नाइन। उसने कहा ना कि लास्ट नंबर को वन से कम कर दो, तो कितना गया, four eighty eight, nine ninety eight. आठ में से आठ गया जीरो, नौ में से आठ गया एक, नौ में से पाँच चार गया पाँच। बताओ क्या फ़र्क पड़ा। अगर वो कहता कि इस नंबर को किसी और नंबर से कम कर दो और इसी, इस वाले को किसी और से, मतलब बैलेंस नहीं बैठा था, तब हमें माइनस करना था। अभी उसने माइनस करने के लिए हमसे कुछ नहीं बोला, ठीक है, ये मान के चलो, क्योंकि उसने सेम नंबर माइनस करवाया, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। If the last digit of every number is omitted and remaining two digits are written in ascending order, then which of the following is the lowest number thus formed? देखो फिर से क्या बोला कि लास्ट डिजिट जो है ओमिट कर दिया है, ठीक है, और असेंडिंग ऑर्डर में लिखा है, तो हमसे लोएस्ट पूछा है। और देखो सब केवल चार तो इसमें दिख रहा है, तो इसका आंसर कितना हो गया, फोर एट्टी नाइन हो गया। और ये क्वेश्चन रिपीट है क्या? हाँ ये रिपीट क्वेश्चन है, फोर एट्टी नाइन, ठीक है, ये रिपीट क्वेश्चन है, बट फोर एट्टी नाइन इसका आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन, ये क्या है, if the first and the second digits of each numbers are interchanged with each number, then which of the following number represent the second highest number in the new number series formed. ये विद इन ईच नंबर आता, विद इन ईच नंबर, ठीक है। अब देखो उसने क्या बोला कि फर्स्ट और सेकंड को इंटरचेंज कर दिया, तो अब बैठ के करने में बैठ जाना आप। और फिर उसने पूछा सेकंड हाईएस्ट नंबर, तो अब जो बी ए बी सी में जो बी है वही तो डिसाइड करेगा ना सबसे पहले कि कौन सा बड़ा है छोटा है, ठीक है। अब देख लो वो क्या पूछा, सेकंड हाईएस्ट, पहला तो यही हो जाएगा नौ। दूसरा कि जो अभी तक का सबसे बड़ा नंबर है ना वो मेरे को मिला है ये, आ, ये वाला, ठीक है, इन दो में, ठीक है, कितना है एट फोर्टी नाइन, ठीक है, ये हो गया आठ, तो आठ से बड़ा तो कोई नंबर नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, यही है इसका आंसर। पहला तो ये तो फिक्स हो गया ना, अब हमको सेकंड चाहिए, तो सेकंड में यही सबसे बड़ा है ना आठ, आठ क्या देखो सब छोटे हैं, तो मतलब क्या है एट फोर्टी नाइन इसका आंसर है, एट फोर्टी नाइन। चलो अगला क्वेश्चन, अभी क्या आ गया, which of the following number is the highest number if we add all the digits of the each number. अब पूछ रहा है कि हाईएस्ट कौन बनाएगा, सबसे बड़ा तो यही है, तो नौ, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, तो यही है इसका आंसर, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अब मेरे ख्याल से स्टार्ट हो गया है। अच्छा अभी और क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, आ, ये डिस्टेंस एंड डायरेक्शन क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन आपके लिए चलो कर ही लेते हैं, या चलो होमवर्क है, ठीक है, वरना कल करवाऊंगा इनको। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन भी होगा इसमें, वो भी आपको होमवर्क के तौर पर करना है। ये सब ओ है, जीरो मत समझना इन्हें, ठीक है। और ये है के ग्रेटर देन इक्वल्स टू टी, ठीक है। अब देखो इनइक्वालिटी क्वेश्चन है, जल्दी से कर लेते हैं। जी से ओ जाना है, जी बड़ा है ना, तो देखो जी ये है, जी ये है, और ओ कहाँ है, ये है और ये है, तो जी से एफ जाएंगे, एफ से ओ, ठीक है, तो मतलब पहला तो सही है। अब दूसरा देख लो, K greater than equals to T, K ये है और टी ये है, तो के कहीं और भी नहीं है और टी कहीं भी नहीं है, तो के से एफ जाना है हमको, और एफ बड़ा है टी से, तो मतलब क्या है, ये गलत है। क्यों? ये तो आपको पहले ही यही मार्क देना चाहिए था, क्यों? क्योंकि वाला साइन आ गया ना, ठीक है। अब तीसरा देखो, जेड से एम, अब देखो जेड कहाँ है, आप कहोगे कि जेड ये है, ठीक है, और एम कहाँ है, ये है, तो जेड और एम कहीं और भी नहीं है, और हमको देखना बड़ा, तो जेड किसी से बड़ा है, आप कहोगे किसी से बड़ा ही नहीं है, तो मतलब क्या है, ये गलत है, तो ओनली वन इज ट्रू, ठीक है, ओनली वन। चलो अगला क्वेश्चन, ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ये हम कर लेते हैं। क्या बोलता है, there are three members P Q R S T and five है, थ्री पढ़ लिया मैंने, in the memory of the three generation. देखो तीन जनरेशन है, पांच मेंबर है, ठीक है। No single parent has a child, R is the father in law of T. अब टी ये है, अब आर है फादर इन लॉ टी का, ठीक है, आर है फादर इन लॉ, तो इनकी एक वाइफ होगी, क्योंकि no parent has a child, single parent, तो ये टी के फादर इन लॉ हो गए। Q is the son of S, अब जो क्यू है ये सन है एस के। T's and P's gender is same, T and P same gender, ठीक है। S and Q gender is same, और एस और क्यू का जेंडर भी सेम है, ठीक है। How is P related to S, अब देखो तीन जनरेशन में पांच फैमिली है, तो एक दो तीन चार, ठीक है। अब पांचवा मैं यहाँ बना दूँ क्या, फॉर एग्जाम्पल इंस्टेंस, ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं। अब एस यहाँ बना देता हूँ और क्यू यहाँ बना देता हूँ, ठीक है। अब ये तो हो गया मेल, उसने बोला है क्यू और एस का सेम जेंडर है, अब ये, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये फिलहाल हम एक पॉसिबिलिटी लेकर चल रहे हैं, क्या पता कि गलत हो जाए। और टी और पी का सेम है, देखो अब देखो सब सारी कंडीशन फिट हो गई, तो how P related to S, P is the mother of S, ठीक है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, चलो अब स्टार्ट हो गया अपना इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश। ये क्या है, इसमें ग्रामेटिकल एरर होगी, आपको वो बताना है कि किस में एरर है और किस में नहीं है, ठीक है। पहला क्या है, my father's initial advice to me to read books were, The drink to my, <laughs> देखो इंग्लिश में मैं हमेशा कहता हूँ जहाँ आपको पहली गलती मिल जाए ना वहीं रुक जाओ, ठीक है। तो मेरे को पहली गलती कहाँ मिली? My, my father's initial advice to me to read books were, initial advice were किसके लिए यूज़ हुआ है? इनिशियल एडवाइस के लिए। अब इनिशियल एडवाइस सिंगुलर है तो वर क्या आना चाहिए था, यहाँ पे वर क्या आना चाहिए था? सिंगुलर, तो ये क्या आना चाहिए था? वॉज, ठीक है। अब जो एडवाइस जो होती है ना ये होता है अनकाउंटेबल, तो जो अनकाउंटेबल चीज़ें होती हैं ये सिंगुलर नाउन लेती हैं, ठीक है। तो जैसा आपको सही लगे वैसा आप समझ लेना। इसका आंसर क्या है? वाज आना चाहिए था, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्या है? Under wet and miserably field conditions. अब ये मिजरेबली आना चाहिए था कि मिजरेबल आना चाहिए था, बताओ। यहाँ पे एडवर्ब आना चाहिए था कि वर्ब आना चाहिए था? वो एडजेक्टिव आना चाहिए था। अब देखो फील्ड है ना, फील्ड क्या है? नाउन है। अब नाउन को क्वालिफाई क्या करता है? आपका कोई एडजेक्टिव, तो आप एडवर्ब यूज़ नहीं कर सकते। तो इसमें क्या आना चाहिए था? मिजरेबल, ठीक है, मिजरेबल, ठीक है। चलो अगला question, Rotterdam based R S G supplies its productive protective equipment throughout Europe, ठीक है, एंड देयर वर्क. अब जल्दी बताओ देयर आएगा कि दियर आएगा? देयर होता है प्लेस को डिनोट करने के लिए, और देयर क्या होता है? ये होता है पॉसेसिव, मतलब बताने के लिए कि उनका। अब ये प्लेस को डोनेट कर रहा है कि इसको रोटरडैम को कर रहा है, आपके रोटरडैम को, तो इसका आंसर क्या है? सी, दियर आना चाहिए था, ठीक है। तो question number next, by the end of this century. अब देखो इसमें ना आपको बताना कि क्या गलत है और क्या सही है, ठीक है। क्या बोल रहा है? By the end of this century according to the some climate models, ठीक है, the average temperature in the river basin is likely to increase by five to seven degrees Fahrenheit, ठीक है। अब देखो इसमें तो मुझे कोई एरर दिखाई नहीं दिया आप इनिशियल रीडिंग में, एक बार देख लो। By the end of this century according to some climate models the average temperature in the river basin likely to average is है, क्योंकि वो एवरेज टेम्परेचर की बात कर रहा है, इसमें है नो एरर, ठीक है, नो एरर। चलो अगला question, although several historical figures have been proposed as the basic basis for authors, but no convincing evidence for these identification has emerged. अभी हैज़ किसके लिए आया है? आइडेंटिफिकेशन के लिए, आ, के लिए या किसी और चीज़ के लिए?
कन्विंसिंग एविडेंस के लिए हैज़ आया तो मतलब क्या है, ये तो सही है, ठीक है। अब, अब आपको कुछ पता है ना कि आ, वो होते हैं आ, आ, कई बार हम ऐसी चीज़ इस्तेमाल करते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। अब जैसे ऑल दो का मतलब क्या होता है, वो कहता है कि हालांकि बहुत सारी खोजें कर ली गई हैं फिर भी कोई एविडेंस नहीं मिल रहा, तो इसीलिए इस बट की कोई ज़रूरत नहीं थी, ये फालतू में लगा हुआ है, ठीक है। अगर आप बट को हटा दोगे ना और पढ़ोगे तो आपको बिल्कुल सही लगेगा। कैसे, although although several historical figures have been proposed as the basis for Arthur comma no convincing evidence for this identification has been emerged. मतलब क्या है, इसमें बट का यूज़ ही नहीं था, ठीक है। अब ऑल दो खुद कॉन्ट्रडिक्शन दिखाता है ना, इसीलिए आ, ये नहीं आना चाहिए था। ये जो कॉन्ट्रडिक्शन वाली चीज़ आई है ये ऑल दो खुद से जस्टिफाई कर रहा है। चलो अगला question, journalist will protect their, अब देखो ये तो देयर सही है ना, वहाँ वाला देयर तो नहीं है, ठीक है। Confidential sources and will try to obtain information with honest and legally means, legally आएगा कि लीगल आएगा। एंड अब देखो मैंने अभी आपको बताया था ना क्या कि जो एडवर्ब वो एडजेक्टिव होता है वो किसको क्वालिफाई करता है, नाउन को, ठीक है। अब तो यहाँ पे क्या आना चाहिए था, लीगल, ठीक है, लीगल। चलो आगे, the man disappeared after a prospectively client from, अब बताओ प्रोस्पेक्टिवली आना चाहिए कि प्रोस्पेक्टिव आना चाहिए था। ये बाप ये वाली गलती बहुत आई है इस वाले में, क्या आना चाहिए था, प्रोस्पेक्टिव। क्लाइंट क्या है, नाउन ही तो है, तो एडवर्ब क्यों आएगा, एडजेक्टिव आएगा, ठीक है, प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट। चलो अगला question, beside coastal exploration the Portuguese ships also made trips further out to gather meteorological and oceanographic information. इसमें तो मुझे कुछ गलत नहीं दिख रहा है, ठीक है, इसमें है नो एरर, पढ़ के देख लो चाहे। Beside coastal exploration the Portuguese ships also made trips further out together, कुछ गलती नहीं है इसमें, ठीक है। The women gather around the table on which the chess board has been set up. Chess board क्या है, सिंगुलर की प्लूरल है, बताओ जल्दी से, ठीक है। अब देखो चेस बोर्ड क्या है, सिंगुलर ही तो है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, चेस बोर्ड के लिए क्या आना चाहिए था, हैज़, हैव नहीं आना चाहिए था, तो इसमें हैव गलत है और हैज़ सही है। चलो अगला question, hundreds of the macaws, अब ये पता ना एक तोते जैसा दिखने वाला पंछी होता है, and the parrots collect at the exposed river banks to feed on clay which helps the birds digest their diet for of nutritious.
अब बताओ इसमें क्या गलती है, देर आएगा कि दियर आएगा? आपका अगर फिर से दियर ही आएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, सारे क्वेश्चन ख़त्म हो गए हैं, बस एक ही क्वेश्चन है जो मैंने आपको होमवर्क दिया है, ठीक है। तो वो भी वैसे आसान ही है, चलो कर ही लेते हैं। क्या यार होमवर्क मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि थोड़ा आप भी तो प्रेरित हो गए ना करने से, ठीक है। तो ये वीडियो आपको पता है कहाँ मिलेगी, हमारे Telegram चैनल पे, जिसका नाम है conceptvardhanam, ठीक है, conceptvardhanam। अगर आपको ये ना मिले बिना स्पेस के, ठीक है, तो हैप टू क्रैक सर्च कर लेना, हैप टू क्रैक, ठीक है, ये सर्च कर लेना तो भी आपको अपना हमारे चैनल मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, और अपनी सारी डाउट्स हमें भेज देना, हम सॉल्व करके भेजेंगे आपको।